नौस्कार इम्सिक टेलेवीजन को फोकस न्यूज मा स्वागत छा मा सुधी पधिकारी दर्शक मानभाब तपाईल्य हामिलाई अपनो टेलेवीजन सेट संगै इम्सिक टेलेवीजन को यूट्यूब चानल रवेस्पूक को पेज का माध्यम बाठ पनी 200 का बिविन स्थान बाठ हेरना सक्नो हुने सा अनकूल समयमा दर्शक मार भाव परापूरब कावलमा शीकारी अनारmaan सीकार खेलना जादा कुकूर को गाटि मा गматी जुन्द. आ साथ में लिए नारकार समा थी। ताकि पाथ रेक ऐ फानकी अनकाुन को दितका विल्व सीब। भंटी को भुणrą, सीकर। येस बाटने प्रस्ट हुन्छा कि संगीत मानिशलाई बात्रे वहिना प्राणी जगत लाईने वन पर्छा। संगीत कला भावनात्मक कला हो, संगीत कला मन भित्र को कला हो। संगीत दिबस। येसको अउपचारिक सुरुवात फ्रांस बाठ संगीत दिबस। पईलोपटक सन 1981 जुन 21 मा फ्रेंच कलाकार मौरिस फ्लोरेंट को सोच अनुसार फ्रांस मायो दिबस मना येको छिय। तेस येता हरेक बर्ष जुन मैना को 21 तारिक का दिन 200 संगीत दिबस अर्थात World Music Day मनाओ दै आई येको छा। अईले संसार का एक सय बढ़ी देश मा संगीत दिबस बिशेश उत्सब का रुपमा मनाई छा। संगीत मानिस को आवाज वा विशेश उपकरन हरु जस्ते सितार, गितार, भायोलिन वा ड्रम, आदिबात धुन निकालने एक कला हो। संगीत मा द्वनी हरुलाई समय अनुसार मिलायर मनपर्दो नतिजा निकालीन छा। संगीत धिरे किशिम का सन। सामबेद मा संगीत सास्तर का विशे मा संसार का सबबंदा प्राचिन ग्रनधा अरुपाईंचन। ब्रहम्मा विश्णूर सिव सास्वत त्रिदे प्रथम संगीत तक यथिए। ज्यानकी देभी सरस्वती का हातमा बिलना चा जो संपून संगीत को प्रतिक हो। भगवान स्री क्रिष्ण को हात्मा मुरली छा, जसको धुनले भगता हरुलाई परम तर्फाको अनन्त यात्रामा जाना लालाईत कराउशाब। नेपाली माटो को प्रती निधित्तो गर्दसा। इने विशेस्ता का कारण नेपाली संगीत को बेगले महत्व रहने गर्दसा। इगुनासोलाई चिर्ना का लागी नहिया जोसका साथ संगीत कर्मी अगारी बढ़नुपर्ने अबस्ता देखिन्छा। दर्शक मा अनुभाब। संगीत लाई जीवन जीवने आधार बन्दा पनी फरक पर देईना। कि संगीत संगई संमन्धित विशे बस्तुने होयो ना चाहिं। तरह युटा साथ बर्शे बालक को संगीत मोह र उसको कला का बारे मा चर्चा गर्शवब। जापा को दमक नगरपाले का वड़ा नमर आठ का साथ बर्शिय रियाज रिजाल को संगीत मोह र संगीति कला को संधर्व अवको प्रस्तुति मा। साथ बर्शिय बालक को संगीत मोह चसलाई परिबार ले दियो साथ। दर्शक ब्रिन इहुन जापा दमक नगरपाले का वड़ा नमर आठ का साथ बर्शिय बालक रियाज रिजाल। उनले अड़ाई तीन बर्शको उमेर देखिनेई संगीत मा रूची राखे। नराखुन पनी को सरी उनको आमा कमाला खनाल संगीत प्रसिक्चक पने हुनुंच्यों। सुरुमा ता उनले अरुलाई सिकाय को देखे रै आफुले पनी मादल बजावन थाले। उने बिरुवाको चिल्लो पात मने जाई उनले सानाई मा संगीत मा रूची राखे को देखे पसी परिबार ले पनी रियाज लाई साथ दियो। उनी अईलेता तबलाको धुनले अरुलाई ये सरी मोहीत पार्न सकने बनी सके कासन योहिर्नुस। स्क्योव yr वर्थ उनसे होरान करे दोले स्क्सक्रीज बाई कि ये अवलो के ज़से, बिरुलाई रियाज को आमा कमला खणाल लामु समय देखी संगीत छेत्रमा आबद्ध रहेकाले पनी उनमा त्यो छेमता रहेको भन्ने अरू पनी न भहेका होईनन जो कोई पनी उनले बजाय का मादल का ताल सुने रा लठ बन्ने गर्दसन अधिकाम स समय मादलमा रमाउन चाहाने उनी उत्तिकई मीठो गीत पनी गाउसन ता कुरा मखिलने मजुक दै न जुक दै न जुक दै ने पाहल को छोड़ो खोशे को रोटेले मेरो पेद परिंदा मागे को दोटेले मेरो लाच पिंदा खोशे को रोटेले मेरो पेद परिंदा मागे को दोटेले मेरो लाच पिंदा गोटिये रात पाओ जर्जा आओ नौला तरा कोई न करड़ी इहा चुडिंदा इहा चुडिंदा भविश्यमा छोरालाई नेपाली सांगीतिक छेत्रमा केही गरेको देखने उनको बुआ आमाको इच्छाछा तेसेले ता वहीले देखीने बुआ आमाले पनी रियाजलाई सांगीतिक छेत्रमा येसरी साथ दिने गरेका सन पुरा चालो मतु भीक्रम छुरा चलो आजा तिंगो फुरा चालो मतु भेक्रम छुरा चलो बल्ला बल्ला भरेको धाउमा फेर नाया चिराप आजा तिंगो पुरा चालो मतु भेक्रम छुरा चलो रमते को भुचो थियो चिना जाना अपने थियो तेहे भीड मा तिंगो रोको नचाही दो चंचा चलो बुआ हेमंत रिजाल र आमा कमला खनाल रिजाल को साथ पाएपसी रियाज रिजाल को घरमा बेगले संगीतिक माहोल जमने गर्षा परिबारने बेला भाहेर साजा उनिहरू यसरी संगीत मा रमाउने गर्षन तिम्रो बावलाए शालम गषा तिम्रो बावलाए शालम खावलाए एमालाए नमस्थे अरोलाए भर यसरीया खापने ये काशलेभाने काना शब्ड़े भाने वika रित होने कांछ़ जाए निसरीया खापने सांगीतिक छेत्रमा उदाउदो तारा का रूपम रहेका जहापा दमक का साथ बर्षिय बालक रियाज रिजाल लाई सांगीतिक उचाईको सिखर मा पुगने सफलता मिलोस हमरो तर्फबात पनी हार्दीक शुभका मना भुकाले भन्चाई गुटू गुटू मेरे राधा पियारीको चिलिन ले भन छाराम चिलिन ले भन छाराम हमिले भने को मंद छो भने मिरे राधा पियारीको तिर था गुम जाम तिर था गुम जाम राधा पियारीको बला दिन ले ना जोबने से धल की गयो प्राधा पियारीको बला दिन ले ना जोबने से धल की गयो दर्शकवान भब जिवन का पाटा पाटामा दुखर सुखमा हासोर रोधनमा प्रतेक शमयर पाईलामा बिभिन लय भायर गुंजिय का संसंगीत प्रतेक प्राणीले जिवनमा जानेरा होस अथवा न जानेरा संगीत के उपयोग गरिरेको हुँँछ प्राणीले संगीतले उपयोग मात्रे गर्दैना तेस बाटा उसले लाब समेत प्राप्त गरेको हुँँछ शुखामा सुन्च संगीत आनी दुखामा सुन्च संगीत पिडा बेथा र दुखाईमा सुन्च संगीत आसो उच्छा उमंगमा सुन्च संगीत रा निय उसले ती भगाई को यथार्थामा आफुलाई परिमार्जन गरछा रा तेस बात आफुनों भगाईलाई शरल रा सहज बनाओशा त्यसे कारण संगीतलाई प्राणी जगतले उपयोग गरछा रा लाब प्राप्त गरछा दमक्का रियार्ज रिजालको संगीतिक कलाको विशेमा हमी अज्जाइपनी चर्चा गर्ने नहीं छाऊं तरह तेस बंदा आगी 21 विश्राम लिन छो विश्राम पसी पुन स्वागत छा तपाई इमसीक टेलिवीजन मा फोकस नियूज का बीच मा हुनों छा राजाहामी संगीत का विशेमा समर्पीत भहिरे कासों अब चाहिं विश्राम अगी को बाकी संधर्वा हेरों यो रिपूर्ट मा रियाज को परिबार का कुरा तबलिस्ट बनने रियाज को रहर दर्शक बिंद जापा दमक का साथ बर्शिय बालक रियाज रिजाल जो यती बेला आपनो सांगीतिक कला का कारण निकी चर्चा मासन उनले बजायको मादल रत बलाको धुनले सबैलाई लट्ठ पारसन उनी अजब परिबारने संगीत मा लागडा संगीत प्रसिक्षक समेत्र हनो भायकी रियाज की आमा कमला खनाल रिजाल पारिबारिक वाता बरणले पने जो कसेलाई सांगीतिक छेत्रमा अगाडी बनना धेरे मद्दत पुगने बतावन हुन छाब रियाज को संगीतिक छेत्र को यात्रा का बारे माचा ही वहां को बनाई यस्तो साब एकदम है खुशी लागछा मैले शाने बड़ा संगीतलाई माये करें संगीतलाई मन पर आये संगीत माई माँ अगाडी बडी रहता परिवार पने अब बनाव मेरो स्रिमान पने संगीत संगाई समंदित हुनु भाय तेस्माबने चपरा पने अएले आयरा संगीत प्लाइने फ़लो गर दे चन एकदम खुसी लागशा इसाने बड़ा माफी संगा उलाई लेरा संगीत अलाई जान्दा तिया उल्ले बस ना थाल दा हेरे सो आज चलाउना थाल दा हेरे संगीत को अली कती छनक देखीने हालको उल्ले के कुरारू देखा को तियो तिया देखीने अलेली हो संगीत मा उले रुची राख सकी जस्टोची मलाई च्यों फिल भय हुँदे हुदे अने एक डियर बर्षा दुई बर्षा अड़ाई बर्षा को हुँदा तो उल्ले मत जाले दो रो ताल अरो बजाउना थाले पसी ता पक एबनी राम्डुने ग यसते ही रियाज का बुवा हेमंत रिजाल पनी परिबारने सांगीतिक छेत्रामा लागदा बेगले आनंदको अनुभूती हुने गरेको बताऊनो हुँदे रियाज ले संगीतलाई प्राथमिकतामा राक्टाई गरदा बिद्यालाय जीबनमा असर परला की न परला बनी आ महालाय प्रस्ण करदा वहांको जबाब यस्तो चाथ इस्कूल मा पनी फरस्ट फरस्ट गरी रहेका आसन तेस इसाबले यो एवड़ा सानु क्लास मा पायको उपलब दिलाई मतरे आमी तेस तो पर्याप्त ठान देनों तर आगामी दिन मा पनी आमीले म्यूजिक का अलाबा संगीत को यो जुन पाट होसा यो देखी बायक पनी उसको पड़ाई को कुरालाई ता एक दमे प्रयाप्त देन शेंगा पोईलो शिक्षा बाने गो ता एकेडेमिक पड़ाई ने यो तेस पसी आनी यो कुरायारों आऊँछा यसते रियात संगा पनी हामीले उनको सांगीतिक यात्रा का बारेमा कुराकानी गरे कासाँ हेरों रियात संगा को हमर कुराकानी यह पाँ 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 पा कि बनने फटाप को नाख से संगीतकार वणने मुन लागी हैं राखे शाई अप्रोप अफ्रोप भाबा भूस फटाध में राखे अवाध शाय गुन्छा हैं तो लाखे मैं राखे दूर। पड़े बिग्रिदे ना तेशादर दाए? पड़े पनी शांचेंगी लागने हो, पड़े पनी राम्रे गरने हो रह यत्तिने आजयका फूकस न्यूज अरको श्रिंखाला मा तपा हम्रो अपुना बेट गात होनेश थप न्यूज के लागी हम्रो वेबसाइट www.himseekerTV.com.np log-in गरनो होला अनुकूल समय मा तपाहिले हम्रो समाचार बुलेटीन रा कारेक्रम हरू हम्रो अफिस्यल यूटूब चानल रो फेस्बूक का पेज मा पनी हेरना सक्नू होनेश अजलाई हमी सबेलाई विदादिनोस नमस्ते अजलाई हमालाई है